अस्सलाम जी फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है moment of inertia for hollow cylinder. हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट की है मैकेनिक्स की, तो इस सीरीज़ में इन तमाम टॉपिक्स पर हम पिछली वीडियोज़ में बात कर चुके हैं। तो इनके जो लिंक्स होंगे वो इंशाअल्लाह रहमान डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर आप लोग इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं तो ठीक, अगर नहीं फॉलो कर रहे तो आपके जो मुतल्लिका टॉपिक्स हैं वो आप यहाँ से ले सकते हैं। ओके, तो आज की जो वीडियो है वो लेक्चर है वो फोर्टीन है inertia for hollow cylinder. तो आइए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले देखिए, ये मेरे पास एक सिलेंडर है। ओके, ये hollow cylinder. Hollow cylinder किस तरह है कि इसके अंदर हमारे पास ये रिंग है, जो हमारे पास ये रिंग है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास इसके अंदर क्या रिंग है, और जो हमारे पास रिंग है वो हालो रिंग है। अगर ये इसके भरी हो तो ये हमारे पास डिस्क बन जाती है, लेकिन ये इसके अंदर हमारे पास क्या है, सिर्फ रिंग है एक। ओके, ये हमारे पास रिंग है। जब एक रिंग इस एक रिंग दूसरे रिंग से दूसरा रिंग तीसरे रिंग से मिलते चलते हैं तो हमारे पास एक मुकम्मल तौर पर hollow cylinder बन जाता है। इसकी हमारे पास क्या है, ईच हमारे पास हाइट है, और सिर्फ एक जो हमारे पास रिंग है उसका मैस वन एम वन है, और जो इसकी सिर्फ हाइट है वो हमारे पास डी वाई है। क्योंकि हमारे पास इधर एक्स एक्सिस है, इधर वाई एक्सिस है और इधर जी एक्सिस है। ओके, तो ये इतनी सी सिर्फ डी वाई किसकी हाइट है, सिर्फ सिर्फ वन रिंग की है। ओके, तो अब यहाँ हमें एक दो चीज़ों को पता होना चाहिए, वो कि कि जो हमारे पास रिंग है, सिर्फ इस रिंग का जो हमारे पास moment of inertia है रिंग का, वो हमारे पास एम आर स्क्वायर होता है, या कैपिटल आर है वो हमारे मर्जी, ये हमें पता होना चाहिए पहले। तो अब आइए इसको सोल्व करते हैं। सबसे पहले देखिए इक्वेशन नंबर हम वन इस तरह बनाते हैं कि हमने निकालना है moment of inertia को हम आई से डिनोट करते हैं, किसका, hollow cylinder का moment of inertia निकालना है, तो वो किसके इक्वल होगा, integral moment of energy of ring. इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम देते हैं। यानी कि ये एक रिंग है, एक रिंग का जो moment of inertia होगा, आई किस moment of inertia को डिनोट कर रहा है। जब एक रिंग का moment of inertia निकालेंगे उसको हम इंटीग्रेट कर देंगे, यानी कि इसका निकालेंगे moment of inertia, जो इसका आएगा वही आंस दूसरे को होगा, वही आंस तीसरे का, वही चौथे का, वही पांचवें का। तो अलग अलग निकालने के बजाय हम एक का निकालेंगे, उसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो हमारे पास मुकम्मल सिलेंडर का जो हमारे पास moment of inertia होगा वो निकल आएगा। इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम दे, दे रहे हैं। अब देखें एक और नेक्स्ट टर्म है कि हमारे पास mass per unit length, mass per unit length. तो ये किसके इक्वल होता है, वो ये एम ओवर एच। हम मुकम्मल सिलेंडर की बात कर रहे हैं, तो मुकम्मल सिलेंडर चूँकि ये इसका मैस एम वन है, जो सेकंड रिंग होगा उसका एम टू होगा मैस, जो थर्ड होगा उसका एम थ्री होगा। तो जब M one M two M three को प्लस कर देंगे, सम अप करेंगे, तो हमारे पास मुकम्मल सिलेंडर का एम कैपिटल मैस आ जाएगा। ओके, ये इसकी हाइट है, ये की लेंथ है इसकी सिलेंडर की। तो ये हमारे पास M over H mass per unit length है। तो अब हम क्योंकि एक इधर रिंग ले रहे हैं, सबसे पहले इसका हम निकालेंगे moment of inertia. तो इसको इसकी वैल्यू इधर लिखेंगे हम, आ, अगर हम लिखें सिर्फ फॉर ओनली वन रिंग, तो उसके लिए जो हमारे पास ये फार्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा M one H multiple D Y. Okay, ये हमारे पास ये फार्मूला हो गया सिर्फ वन रिंग के लिए। ये हमारे पास हाइट है इतनी सी। ओके, तो ये एम वन मैस है इसका सिर्फ, तो ये मुकम्मल हाइट है इसकी। तो ये हमारे पास जो इक्वेशन नंबर टू बन गई है। अब हम इक्वेशन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं कि जो हमारे पास हम जानते हैं कि जो हमारे पास बाई डेफिनेशन, बाई डेफिनेशन या बाई फार्मूला लिख लें, जो हमारे पास, अ, फार्मूला किसका, अ, सिर्फ वन रिंग का, वो हमारे पास किसके इक्वल है, एम आर स्क्वायर के है। ओके, ये हमारे पास इसका फार्मूला इसके इक्वल है। जो हमारे पास आर होता है, ये अच्छा ये देखिए जो हमारे पास ये वाला आर होता है ना, ये इस यहाँ लिखा आर, ये हमारे पास कांस्टेंट आर होता है। ओके, तो ये हमारे पास क्योंकि हम सिर्फ वन रिंग के लिए ए, एक रिंग ली, इसलिए हम वन एम वन लिख देंगे। अगर हम सेकंड रिंग के लिए इनर्शिया निकालेंगे तो उस, उस जगह एम टू लिख देंगे, फिर M three M four. Okay, इधर आप स्मॉल एम ले लें, M smaller M M one R. तो अब ये हमारे पास इक्वेशन क्या बन चुकी है, थ्री। तो इस इक्वेशन नंबर थ्री को हम क्या करेंगे, इन कर देंगे इक्वेशन नंबर टू में। ओके, जब इक्वेशन नंबर टू में इसकी वैल्यू को पुट कर देंगे तो हमारे पास moment of inertia बन जाएगा फॉर एम वन, वो उसकी जो वैल्यू होगी वो होगी M one R square O H D Y. इसको इक्वेशन नंबर हम फोर का नाम दे देते हैं। अब इक्वेशन नंबर फोर को हम वन में पुट कर देंगे, तो वन ये है, तो सिर्फ moment of inertia की ये वैल्यू है वन रिंग के लिए, इसकी वैल्यू को इधर पुट कर देंगे तो फिर उसको हम इंटीग्रेट कर देंगे। ओके, तो ये मेरे पास इनर्शिया है hollow cylinder के लिए, तो फिर आगे इंटीग्रेट है, तो अब आगे ये है, इसकी वैल्यू हम इधर पुट कर देंगे R two over H D Y. Okay, अब इधर एम वन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो अब इसको हम जब इंटीग्रेट करेंगे तो क्या होगा कि एम आर स्क्वायर और ये हमारे पास बाहर निकल आएंगे तो हमारे पास ये बन जाएगा। तो एम आर स्क्वायर एच, तो इसकी जो वैल्यू आ गई वो वैल्यू पुट कर देंगे, ज़ीरो ईच पुट कर देंगे। ओके, वो क्या क्योंकि ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है तो एच हाइट है इसकी, जो वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारे पास जो ये कंपोनेंट होगा इसकी जो हमारे पास वैल्यू होगी वो हमारे पास इस तरह होगी, ये है। तो ये इस इधर हम एच पुट कर देंगे इसकी जगह इतने कंपोनेंट के, तो ये इसे कैंसिल, तो इसका आंसर आ जाएगा एम आर स्क्वायर। ओके, तो यही हमारे पास moment of inertia है hollow cylinder के लिए, उस जो कि उसकी वैल्यू है एम आर स्क्वायर। अब इधर आप एम कैपिटल लिख लें तो आर भी कैपिटल लिख लें, तो इसमें कोई मजाक वाली बात नहीं है।